State whether the following statements are true और false, justify your answers. तो पहला क्या है, every irrational numbers is a real number. देखो रियल नंबर्स क्या होते हैं, देखो मेरे पास जो रियल लाइन होती है ना, यहाँ जिसको बोलते हो नंबर लाइन, ठीक है, जैसे ये ज़ीरो है, ये one two three and so on, इधर प्लस इन्फिनिटी तक, और ऐसे ही minus one, minus two, minus three और ये माइनस इन्फिनिटी तक, ठीक है। तो ये जो मेरे पास नंबर लाइन होती है ये होती है रियल लाइन, ठीक है। रियल लाइन मतलब इस पे जितने भी नंबर्स होते हैं उनको हम बोलते हैं रियल नंबर्स, और रियल नंबर्स कॉम्बिनेशन होता है रैशनल नंबर्स का प्लस इररेशनल नंबर्स का, ठीक है। तो रैशनल नंबर्स और इररेशनल नंबर्स को जब हम कंबाइन कर देते हैं तो हमारे पास रियल नंबर्स की कलेक्शन आती है और इसको हम बोलते हैं रियल लाइन। तो that means her irrational number जो है वो एक रियल नंबर है। So this statement is true. अगर आपको याद हो तो जैसे irrational नंबर कौन से थे, square root two, square root three, square root five, right. अब पिछले tutorial में square root two, square root three हमने रियल लाइन के ऊपर फाइंड आउट किए थे, राइट, यानी कि वो इसी लाइन के ऊपर लाई करते हैं। So this statement is true. Next, every point on the number line is of the form square root m where m is a natural number. वो कहता है कि ये बताओ कि क्या इस लाइन के ऊपर जो भी नंबर्स लाई करते हैं वो हर नंबर को क्या हम स्क्वायर रूट एम की फॉर्म में लिख सकते हैं where m is natural number. जैसे मान लो एम जो है वो फोर है, ठीक है, तो फोर का स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा, टू, ठीक है। अगर मैं इसको नाइन मान लूँ तो इसका स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा, थ्री, ठीक है। लेकिन क्या कोई ऐसा नेचुरल नंबर है जिसका स्क्वायर रूट जो है वो नेगेटिव हो? कोई भी ऐसा नेचुरल नंबर क्या एग्जिस्ट करता है जिसका स्क्वायर रूट नेगेटिव हो? कोई भी ऐसा नंबर एग्जिस्ट नहीं करता। नाइन का स्क्वायर रूट जो है वो थ्री होता है, माइनस थ्री नहीं होता, राइट। तो कोई भी ऐसा नेचुरल नंबर एग्जिस्ट नहीं करता जिसके लिए स्क्वायर रूट एम जो है वो नेगेटिव होता है। इसका मतलब नंबर लाइन के ऊपर ये जो ज़ीरो के पिछली साइड पे जितने भी नंबर्स हैं, ये जो कितने भी नंबर्स हैं इस साइड पे, सबसे पहली एग्जांपल तो यही है कि इनको तो मैं कभी भी स्क्वायर रूट एम की फॉर्म में लिख ही नहीं सकता जहां एम जो है वो नेचुरल नंबर। देखो नेचुरल नंबर क्या होते हैं, वन टू थ्री फोर, राइट, सारे पॉजिटिव नंबर्स, सिर्फ पॉजिटिव नंबर्स वन ऑनवर्ड्स यही होते हैं नेचुरल नंबर। तो इनका स्क्वायर रूट हमेशा पॉजिटिव ही होगा, राइट, इनका स्क्वायर रूट, क्योंकि ये जो हम स्क्वायर रूट लेते हैं ना ये सिर्फ पॉजिटिव वैल्यू देता है, नेगेटिव नहीं देता, तो इसलिए this statement is false. Next, every real number is an irrational number. तो ये तो भाई इसका बिल्कुल उल्टा हो गया, हर irrational नंबर जो है वो रियल नंबर होता है, लेकिन हर रियल नंबर irrational नंबर नहीं होता, क्योंकि रैशनल नंबर और irrational नंबर का कॉम्बिनेशन जो है वो रियल नंबर्स होते हैं, ठीक है। अब जैसे टू, टू भी मेरा एक रैशनल नंबर है, ठीक है, two is a rational number. तो टू रियल नंबर तो है लेकिन ये irrational नंबर नहीं है, राइट। रैशनल और irrational नंबर आपस में म्यूचुअली एक्सक्लूसिव होते हैं। कोई भी नंबर दुनिया में ऐसा नहीं है जो रैशनल भी हो और irrational भी हो। ऐसा क्यों होता है? बाय डेफिनेशन, रैशनल और irrational की डेफिनेशन ही ऐसी है। अगर आपको रैशनल irrational में कुछ कन्फ्यूजन है कि ये नंबर कौन से होते हैं, ये कौन से होते हैं, तो मैं फिर से रिकमेंड करता हूँ, मैं फिर से लिंक शेयर कर रहा हूँ, इस tutorial को ज़रूर देख लेना, उससे आपके number system के फंडामेंटल्स बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। So this statement is false. So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.